Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल trendwalatech के एक नए वीडियो के अंदर। आज की वीडियो का थंबनेल आपने देखा होगा, वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं फ्यूचर्स के अंदर ट्रेडिंग कैसे करेंगे zerodha काइट एप्लीकेशन के अंदर। इसके पहले मैंने वीडियो बनाया था और मैंने आपको बताया था zerodha के अंदर अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग करना है तो वो कैसे करेंगे। लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम सिर्फ बात करने वाले हैं फ्यूचर्स के अंदर अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो वो कैसे करेंगे zerodha काइट के अंदर। तो इत्मीनान से पूरी वीडियो को देखिएगा, एक एक स्टेप मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। एंड वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो खुद के रिस्पेक्ट करिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने देखिए अपना zerodha काइट का एप्लीकेशन में लॉगिन कर लिया है। अगर आपके पास अकाउंट है तो आप भी लॉगिन करेंगे तो सेम इंटरफेस दिखाई देगा। अकाउंट नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके अपना अकाउंट आप लोग क्रिएट कर सकते हैं। तो Future trading तो आप सभी लोग चाहें तो इंडेक्स के अंदर भी कर सकते हैं, निफ्टी फिफ्टी या फिर बैंक निफ्टी हो इसके अंदर कर सकते हैं, या फिर कुछ स्टॉक होते हैं जिनके अंदर आप सभी लोग फ्यूचर के अंदर ट्रेडिंग कर सकते हैं। सारे स्टॉक के अंदर फ्यूचर अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन कुछ चुनिंदा स्टॉक के अंदर अवेलेबल होता है, तो आप लोग वो सर्च कर सकते हैं। अपना रिसर्च वगैरह करने के बाद यहाँ पे Future trading करने आइएगा आप सभी लोग। मैं यहाँ पे रिलायंस सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं यहाँ पे लिखूंगा सीधे सर्च बॉक्स में रिलायंस, यहाँ पे लिखता हूँ रिलायंस, और देखिए रिलायंस लिखते ही यहाँ पे रिलायंस का देखिए पहले एनएसई का रिलायंस आया, दूसरा बीएसई का रिलायंस आया। तो अगर आप लोग स्टॉक के अंदर ट्रेडिंग करते हो, सॉरी स्टॉक के अंदर अगर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है तो पहला जो एनएसई और बीएसई वाला दिख रहा है हमको, इसके अंदर क्लिक करके हम स्टॉक को बाई कर सकते हैं। लेकिन उसके नीचे देखिए यहाँ पे लिख के आ रहा है एनएफओ रिलायंस दिसंबर एफ यू टी, यानी ये जो है एफ यू टी जहाँ पे लिखा रहता है एफ यू टी, वो फ्यूचर होता है, ठीक है। और देखिए तीन हमारे यहाँ पे रिलायंस के एफ यू टी दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन। तो मैं आपको बता दूं फ्यूचर हमारे तीन होते हैं। एक तो करंट मंथ का फ्यूचर होता है, जो भी स्टॉक या फिर इंडेक्स को आप लोग सर्च करेंगे तो एक तो हमारे करंट मंथ का फ्यूचर होता है। यहाँ पे देखिए अभी दिसंबर मंथ चल रहा है और दिसंबर मंथ का फ्यूचर देखिए यहाँ पे दिया गया है हमारा, यहाँ पे पहले नंबर पे हमारा दिसंबर मंथ का ही फ्यूचर है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे रिलायंस दिसंबर फ्यूचर। एंड देखिए उसके बाद जो नेक्स्ट मंथ होता है जनवरी का, उसका फ्यूचर हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एंड इसके बाद फरवरी का जो फ्यूचर है वो हमको दिखाई दे रहा है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे तीन मंथ के फ्यूचर अवेलेबल होते हैं। एंड जिस मंथ के भी फ्यूचर के अंदर आप ट्रेड करने जा रहे हैं, एक बात याद रखिएगा कि महीने के लास्ट थर्सडे को उस फ्यूचर का एक्सपायरी होता है। अगर मैं जनवरी का फ्यूचर ले रहा हूँ यहाँ पे रिलायंस का, दिसंबर का फ्यूचर ले रहा हूँ बाय the way मान लीजिए, तो यहाँ पे लास्ट थर्सडे जो रहेगा वो इसकी एक्सपायरी रहेगी, तो उस दिन तक मेरे को ये बेचना ही बेचना होगा। तो आप लोगों का मन चाहे जिस भी आप लोग जो है जिस भी एक्सपायरी के अंदर आप लोगों को ट्रेड करना है आप लोग कर सकते हैं, चाहे दिसंबर का करिए, जनवरी का करिए, फरवरी का करिए। बस यही है कि पास वाले में करेंगे तो थोड़ा पैसा कम देना पड़ता है, थोड़ी सी मार्जिन कम लगती है। लेकिन अगर आप आगे जाते जाते हैं जनवरी फरवरी इस तरह ऊपर जाते हैं तो थोड़ा चार्ज ज़्यादा हो जाता है। तो हम दिसंबर के फ्यूचर के अंदर ट्रेड करके मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे ट्रेड करके नहीं दिखाऊंगा, बेसिकली सारे फ्यूचर बता फीचर बताऊंगा मैं आपको। तो यहाँ पे दिसंबर वाले पे मेरे को क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे आप लोग जो फ्यूचर को है उसको शॉर्ट भी कर सकते हैं, यानी सेल भी कर सकते हैं, या फिर आप लोग फ्यूचर को यहाँ पे बाई भी कर सकते हैं। ठीक है, बाई करने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, बाई पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्वांटिटी आ गई। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पे जिस भी स्टॉक के अंदर फ्यूचर अवेलेबल होता है, यहाँ पे जिस भी स्टॉक के अंदर, क्योंकि सारे स्टॉक के अंदर तो अवेलेबल नहीं होता है, तो उसके अंदर कोई एक फिक्स क्वांटिटी होती है। यहाँ पे रेगुलेटर्स के द्वारा उन्होंने पहले से यहाँ पे तय कर दिया है कि इस स्टॉक के अंदर अगर आप ट्रेडिंग करेंगे फ्यूचर के अंदर तो इतने लॉट आप लोगों को खरीदने होंगे, कम से कम एक एक लॉट के अंदर इतनी क्वांटिटी आपको लेनी पड़ेगी। तो देख लीजिए रिलायंस के अंदर 250 क्वांटिटी है एक लॉट के अंदर, एंड अभी जो करंट प्राइस चल रहा है वो छब्बीस सौ चालीस रुपये चल रहा है यहाँ पे दिसंबर के फ्यूचर के अंदर। तो यहाँ पे देखिए प्राइस हमारा छब्बीस सौ चालीस रुपये बीस पैसे यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, इस तरह से प्राइस हमारा आ गया। नीचे देखिए प्रोडक्ट में आप लोग इंट्राडे भी सेलेक्ट कर सकते हैं एंड ओवरनाइट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इंट्राडे पे क्लिक करेंगे तो उसी दिन बेचना होगा, ओवरनाइट पे सेलेक्ट करेंगे तो लंबे टर्म तक आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। और फ्यूचर तो वैसे भी लोग लंबे टर्म के लिए ही खरीदते हैं, कम से कम एक्सपायरी के आसपास तक आप रख सकते हैं। तो आप लोग ओवरनाइट पे क्लिक कर देंगे। एंड देखिए नीचे टाइप पे देखिए आप लोगों को दिखाई दे रहा है limit, market, stop loss, stop loss market. तो आप लोग जब बाई कर रहे हैं तो आप लोगों को यहाँ पे लिमिट पे बाई करना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आप मार्केट पे क्लिक करते हैं तो देखिए प्राइस डालने का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे नहीं आता है। तो आप लोग लिमिट पे क्लिक करेंगे तो अपने हिसाब से आप लोग यहाँ पे प्राइस को एडजस्ट कर सकते हैं। छब्बीस सौ चालीस चल रहा है तो यहाँ पे छब्बीस सौ तीस भी आप लोग डाल सकते हैं, या फिर जो भी आपके मन का प्राइस है वो यहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं। इसके अलावा देखिए फ्यूचर के अंदर जीटीटी ऑर्डर भी होता है, तो आप लोग इसको भी लगा सकते हैं अगर आपको जीटीटी ऑर्डर लगाने आता है। नहीं आता है तो कमेंट करिएगा, इसके ऊपर पर्टिकुलर एक वीडियो मैं आपको बना के दे दूंगा। तो इस तरह से आप सभी लोग फ्यूचर के अंदर कोई भी स्टॉक के अंदर या फिर कोई भी इंडेक्स के अंदर अगर आपको फ्यूचर में ट्रेडिंग करनी है तो इस तरह से बाई कर सकते हैं। बाकी सारे फीचर तो आपको समझ में आ गए होंगे, नॉर्मल सा हमको ऑर्डर लगाना होता है। बस यही है कि इसमें जो क्वांटिटी होती है पर लॉट के अंदर फिक्स होती है, अलग-अलग क्वांटिटी हो सकती है। निफ्टी बैंक निफ्टी की तरह नहीं होता है कि बैंक निफ्टी में 25 क्वांटिटी, निफ्टी में 50 क्वांटिटी, ऐसा नहीं होता है यहाँ पे।
तो इस तरह से आप सभी लोग फ्यूचर के अंदर ट्रेडिंग कर सकते हैं, चाहे स्टॉक के अंदर हो या फिर आप लोग चाहें तो इंडेक्स के अंदर भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो मैंने काफ़ी सिंपल रखा है इस वीडियो को, काफ़ी छोटा करने की कोशिश की है मैंने। आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। काफ़ी ज़्यादा लोग वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब बहुत कम लोग करते हैं, तो एक रिक्वेस्ट रहेगा आपके भाई का, सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच, धन्यवाद।